जय श्री राम। I hope आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे।
स्टेशन
अभी हम आए हैं barh railway station पे, जहां पे sri ram dal roti bank के द्वारा प्रत्येक शाम से गरीबों को खाना खिलाया जाता है, भोजन कराया जाता है।
आगे कुछ
जो भी असहाय और लाचार है सभी के बीच खाना वितरण किया जाता है। तो आज roti bank के कार्यक्रम को हम देखेंगे शुरू से अंत तक कि किस तरह से यह प्रोसेस चलता है और कुछ भाई बंधु से बात करेंगे roti bank कब से चल रहा है और किसके द्वारा चलाया गया। तो आइए हम बात करते हैं। आपका परिचय?
सुधांशु कुमार, roti bank जिला अध्यक्ष barh.
roti bank का कार्यक्रम कब से कब तक चलता है बता सकते हैं?
roti bank का कार्यक्रम सातों दिन चलता है और समय संध्या 6 बजे से लोग यहाँ आना शुरू करते हैं, सब टीम का लड़का, बाकी 7-8 बजे तक खाना।
टाइम?
barh में roti bank पिछले 5 सालों से चल रहा है। शुरुआती दौर में गणेश भैया जो अभी भी कभी कभी आ रहे हैं और आदित्य मान्या जी दोनों मिलकर शुरू किए थे और उसको आगे बढ़ा रहे हैं हम लोग। चंदन भैया जैसे हैं, हम हैं, ऋषि है, बाकी सभी भाई लोग मिलकर आगे बढ़ा रहे हैं। ये सब मिलकर आज लगभग 5 साल से ज़्यादा roti bank का हो गया।
roti bank चलाने के लिए फंड आपको कहाँ से मिलता है?
फंडिंग ऐसा कोई फंडिंग नहीं है, बाकी हम लोग आपस में मिलकर कुछ मार्केट से कुछ सहयोग लेते हैं और किन्हीं का बर्थडे हुआ, पुण्यतिथि हुआ तो उनका सहयोग से roti bank चलता है। और मनोज जी है नटराज होटल के मालिक, उनकी तरफ से सही सब्जी का सहयोग 365 दिन मिलता है।
इसमें कोई पॉलिटिक्स या फिर और कोई जो नेता है जो इसमें देते हैं?
कहीं से कोई फंडिंग नहीं, से कहीं से कोई। जरूरतमंद लोगों के बीच सिर्फ खाना ही वितरण नहीं होता है। ठंड के दिनों में कपड़े, गर्म कपड़े जो भी होते हैं, कंबल का वितरण होता है। जिनको दवाई की जरूरत रहता है, दवाई भी हम लोग व्यवस्था कराते हैं। आइए आपको दिखाते हैं कि roti bank किस तरह से खाना पैक करके लोग उसके बाद जरूरतमंद लोगों के बीच जाते हैं। तो आइए देखते हैं पैक करते हुए खाना।
है हमारे पीछे सभी भाई बंधु और हमारे बीच हमारे बड़े भैया चंदन भी आ चुके हैं, जो कि sri ram dal roti bank में काफी सालों से हैं।
और हम भी हैं एक।
इनके बाद ही हम आए हैं, तो इनसे भी हम बात करते हैं।
जय श्री राम। और आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि जो भी इनके वीडियो को देखते हैं, barh ka blogger channel को सब्सक्राइब कीजिए, इंस्टा पे भी फॉलो कीजिए। जय।
सकते हैं यहाँ पे roti bank का कार्यक्रम में रोटी पैक किया जा रहा है, एक पेपर में और प्लास्टिक में सब्जी पैक हो रहा है। के बगल में एक छोटे भाई, इनका परिचय बता सकते हैं?
जी यही है, इनके नाम मीते हैं और यहाँ से प्रत्येक दिन उमानाथ खाना यही लेकर जाते हैं और वहाँ वितरण करते हैं जो भी जरूरतमंद लोग होते हैं उनके बीच।
आपका घर कहाँ है?
बाढ़।
बाढ़ उमानाथ। प्रत्येक दिन यहाँ से खाना जाता है उमानाथ के लिए।
प्रत्येक दिन जाता है।
वहाँ लगभग कितनों को खाना खिलाते हैं आप?
20 पैकेट।
20 पैकेट। देखिए आप देख रहे हैं रोटी पैक हो गया है लगभग और सब्जी पैक किया जा रहा है। सब्जी पैक होने के बाद यहाँ से खाना वितरण करने के लिए सभी लोग निकलेंगे।
और हम अभी चंदन भैया से बात करते हैं कि roti bank का जो शुरुआती दौर है, शुरुआती दौर से अब तक क्या क्या हुआ है, ये सारी बात हम चंदन भैया से जानते हैं।
शुरुआती दौर से क्या अभी तक क्या क्या हुआ, जैसे शुरू हुआ था जब सप्ताह में एक दिन शुरू हुआ था तो वो न्यू एरिया नाचक से शुरू हुआ था। फिर धीरे धीरे करके पीनाधार निकलम, बासोबागी और अगवानपुर में जो आपका फिटनेस ग्रुप है वो जुड़ा हमसे, बेरना गांव से रोटी आता था, अकबरपुर से आता था, मलाही से आता था, और फिर बाद में युवा लक्ष्य फिटनेस ग्रुप से आना शुरू हुआ। उसके बाद फिर बाल शनिदेव मंदिर से भी आता था, और तब जाकर के आज होटल नटराज से सब्जी के रूप में सहयोग आता है और रोटी हम लोग खुद बनाते हैं, तो आपको पता ही है। lockdown में roti bank का कार्यक्रम जिस तरह से निरंतर चलता था, lockdown के शुरुआती में हम लोग पीपी किट पहन के हॉस्पिटल तक खाना पहुंचाए हैं, बाकी रेलवे स्टेशन पे निरंतर चलता था। फिर हम लोग सब जब lockdown जिस समय लगा था उस समय सवेरा मोड़ पे निरंतर पूरा दिन हम लोग जब तक लोग पैदल चलते रहे तब तक हम लोग उनको पूरा दिन भोजन मुहैया करवाते रहे, सुबह से लेकर रात तक।
और लोगों को आप क्या संदेश देना चाहते हैं roti bank के बारे में?
लोगों को यही संदेश देना चाहते हैं कि barh में निरंतर काम करने वाली एकमात्र संस्था वो है श्री रामदल सेवा संगठन barh. तो लोगों से यही रहेगा कि हम लोग जो निरंतर कार्य करते हैं, हर दिन करते हैं, इसमें ज्यादा से ज्यादा सहयोग कीजिए। कैमरा मैन से अनुरोध करते हैं कि आप ये हमारे साथ जो भी है भाई, जो निरंतर नित्य दिन पर पढ़ाई से अपना बहुमूल्य समय निकाल कर देखिए आपके सामने रोटी में हर दिन रोटी पैक करते हैं, रोटी सब्जी पैक करके लोगों के बीच में निरंतर वितरण करते हैं। तो आपके अंदर भी आस्था है कि हम भी कुछ करें ऐसा, तो सशरीर भी आप यहाँ आ करके हम लोगों का मदद कर सकते हैं। हम लोगों का मदद क्या, आप काम कीजिएगा, आपके मन को सुकून मिलेगा। आप आके एक बार देखिए, अच्छा लगे तो रहिए, नहीं लगे तो जो काम करते हैं उस पर ध्यान दीजिए।
अभी आप देख सकते हैं लगभग 50 से 60 पैकेट खाना जो है पैक हो चुका है। और बीच ऋषि भैया हैं जो कि श्री रामदल जिला अध्यक्ष हैं, तो आइए हम उनसे भी बात करते हैं। आपका संगठन barh में और क्या क्या सेवाएं दे रहा है जो कि निःशुल्क है?
sri ram dal barh अभी फिलहाल 3 जगह पे भंडारा करवा रहा है और एक जगह पे स्टेशन पे है roti bank चल रहा है अपना भी।
भंडारा कहाँ कहाँ हो रहा है barh में?
भंडारा barh में barh station Mahavir मंदिर पे हो रहा है और शहरी में होता है और एक चित्रगुप्त नगर।
आप देख सकते हैं इस वीडियो में सभी को जो सो रहे हैं उनको उठा उठा के खाना दिया जाता है श्री रामदल roti bank के द्वारा। पूरे प्लेटफॉर्म पे घूम घूम कर खाना बांटा जाता है, जो भी असहाय लाचार है सबको दिया जाता है।
और सहयोग करने के लिए हमारे संगठन के किसी भी सदस्य से संपर्क कर सकते हैं, या मंदिर पर हमारे संगठन का 5 से ऊपर नंबर लिखा हुआ है, और barh के ब्लॉगर चैनल पे भी आप डायरेक्ट इनबॉक्स कर सकते हैं। वहां से भी हम, क्योंकि हमारे साथ ये जुड़े हुए हैं लगातार और सक्रिय कार्यकर्ता है, तो इनको भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। इनके थ्रू भी सहयोग आते रहता है, तो आप जैसे चाहें वैसे मदद कर सकते हैं हमें।